हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी? I hope सभी अच्छे होंगे। देखो, इसमें डिस्कस करेंगे अपने एचपीएससी हरियाणा की जो वैकेंसी है वो आ चुकी है, ठीक है, assistant professor की। काफ़ी टाइम से वेट था और काफ़ी स्टूडेंट जो हरियाणा के खासकर स्टूडेंट है वो भी वेट कर रहे थे, राजस्थान के स्टूडेंट भी वेट कर रहे थे और अदर स्टेट के स्टूडेंट भी काफ़ी इस वैकेंसी का वेट कर रहे थे। और जैसी उम्मीदें थी वैसी वैकेंसी नहीं है, मतलब फिजिक्स की सीटों की काफ़ी उम्मीदें थी कि काफ़ी ज़्यादा सीटें आएगी फिजिक्स की, पर उतनी नहीं। फिर भी अपने कंपेयर करें और अदर स्टेट से तो काफ़ी अच्छी सीट्स है ना, 96 फिजिक्स की सीट है इसमें, बाकी अदर सब्जेक्ट की भी अच्छी सीट है, फिजिक्स की 96 सीट है। इसके बारे में कंप्लीट डिस्कस करेंगे, कौन कौन एलिजिबल है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, msc physics चाहिए, कितने परसेंट चाहिए, क्या नेट अभी वाला चल जाएगा, जुलाई वाला चल जाएगा, जुलाई वाला नहीं चलेगा, एग्ज़ाम कब तक का हमें नेट एग्ज़ाम क्वालिफाई चाहिए ना, पीएचडी वाले अप्लाई नहीं कर सकते या कर सकते हैं, क्या फ़ायदा मिलेगा, वो सारी चीज़ें अपने डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो अच्छे से देखना ना, एक बार देख लेना, उसके बाद में दोबारा देखने की जरूरत नहीं है कोई भी वीडियो। डेट ऑफ पब्लिकेशन आज का ही नोटिस है, 2 अगस्त का, ठीक है। देखो, सबसे पहले बात करें तो ओपनिंग डेट अभी ओपन नहीं हुए फॉर्म, 7 तारीख ऑफिशियल वेबसाइट जो है एचपीएससी की, उस पर फॉर्म ओपन हो जाएंगे 7 अगस्त को, और 27 अगस्त लगभग 20 दिन का इन्होंने टाइम दिया है। 20 दिन में तुम्हें अपना फॉर्म फिल करना है। जैसे ही ओपन हो तुम स्टार्ट कर देना ना, वेट मत करना कि अपने बाद में करेंगे ये वो, वेट करने से कोई मतलब वाली बात नहीं है, तो स्टार्टिंग में ही अप्लाई कर देना, फ्री हो जाना अप्लाई करके, ठीक है। एलिजिबिलिटी की बात करें, देखो हाँ, एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास में एलिजिबिलिटी, सबसे पहले अपने सीट्स की बात कर लेते हैं। ये रही सीट्स, ठीक है। ये देखो अलग अलग सब्जेक्ट है, लगभग 26 सब्जेक्ट है, टोटल 2424 सीट्स है। इसमें से फिजिक्स की 96 है, जिसमें से जनरल की 48 है और एससी की 18 है और बैकवर्ड क्लास की 17 और 5, ये दो कैटेगरी है ना, बैकवर्ड ए बी, हरियाणा में दो कैटेगरी है बैकवर्ड क्लास की, ठीक है। और इसमें 17 5 22 और 8 सीटें तुम्हारी है इसकी ईडब्ल्यूएस की रखी गई है, तो टोटल 96 सीट है। तो हरियाणा वाले तो अप्लाई कर ही सकते हैं, हरियाणा वालों के अलावा अदर स्टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और क्राइटेरिया यही है कि उनको जनरल में रखा जाएगा, फिर उनको कोई बेनिफिट नहीं मिलेंगे रिजर्वेशन के, वो जनरल में फाइट करेंगे 48 सीट पे। बाकी जो हरियाणा वाले कैंडिडेट है, जिस कैटेगरी में हो उसी कैटेगरी में अप्लाई करना, ठीक है। और अच्छी सीट है, बहुत ख़राब सीट नहीं है, अच्छी सीट है, आराम से क्वालिफाई हो सकता है। अच्छी मेहनत के साथ में यदि प्रिपरेशन करोगे, ठीक है, तो आराम से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई हो सकता है। और ये देखो, ये एग्ज़ाम, ये मौके बार बार नहीं आते। यदि गवर्नमेंट जॉब का सपना है, गवर्नमेंट जॉब ही चाहते हो, इसके अलावा और कुछ नहीं चाहते हो और अच्छी गवर्नमेंट जॉब चाहते हो, तो इसको मिस मत करना, मैं तो यही कहूँगा, है ना। पूरा पूरी मेहनत के साथ में कुछ भी करना पड़े अपने हंड्रेड परसेंट देने की पूरी कोशिश करना कि अपने को इसको क्वालिफाई करना ही करना है, ठीक है। अब बाकी इधर उधर की बातें मत सुनना, कब एग्ज़ाम होगा कब नहीं होगा। अपना एक शेड्यूल बनाओ, प्लान बनाओ और अपनी तैयारी में लग जाओ। सिलेबस इसका देखते हैं अभी। सिलेबस इन्होंने यहाँ मेंशन नहीं किया, इन्होंने कहा भी अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे सिलेबस अपलोड कर देंगे, देखते हैं वहाँ पे कब तक अपलोड होगा। हाँ, एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, the essential qualification as per Haryana education college cadre group B service rule, in service rule के अकॉर्डिंग है एसेंशियल क्वालिफिकेशन। सभी सब्जेक्ट की एसेंशियल क्वालिफिकेशन फाइन आर्ट्स और मास कम्युनिकेशन की अलग है, बाकी अलग, बाकी जो सब्जेक्ट अपना सब्जेक्ट इसी कैटेगरी में आता है। देखो, good academic record with master degree 55% marks होने चाहिए तुम्हारे मास्टर डिग्री में। बाकी रिलैक्सेशन भी है जिन्होंने एमएससी बहुत पहले की है, ठीक है, वो आगे मेंशन है। 55% तो मिनिमम मार्क्स तुम्हारे मास्टर डिग्री में होने चाहिए। इसके अलावा तुम्हें टेंथ लेवल तक तुमने हिंदी या संस्कृत कोई एक पढ़ा हो, है ना, अप टू मैट्रिक स्टैंडर्ड ये होना चाहिए। और in higher education Hindi English का मतलब तुम्हें नॉलेज, सॉरी हिंदी और संस्कृत का तुम्हें, हिंदी या संस्कृत का तुम्हें नॉलेज होना चाहिए, वो ज़रूरी है। और ये तो सभी ने पढ़ी होती है, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नेट तुम्हारा क्वालिफाई होना चाहिए, नेट नहीं है तो सेट होना चाहिए, सेट नहीं है तो तुम्हारी पीएचडी होनी चाहिए, पीएचडी और पीएचडी के भी क्या रूल है, कैसी पीएचडी, ऐसे नहीं कि किसी भी यूनिवर्सिटी से, फर्जी यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर ली और एलिजिबल हो। पीएचडी के भी बहुत सारे रूल है। देखो, PhD degree of candidate has been awarded in regular mode में पीएचडी होनी चाहिए। PhD thesis has been evaluated by at least two external examiner से पीएचडी थीसिस इवेल्युएटेड होनी चाहिए। And open PhD viva voce of the candidate has been conducted. The candidate has published two research paper from his PhD work out of which at least one is referred journal. ठीक है, ये सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए तुम्हारे पास में, ठीक है। और ये क्राइटेरिया होगा फिर तुम्हें नेट की जरूरत नहीं है। पीएचडी यदि तुमने की हुई है, ऐसे फर्जी यूनिवर्सिटी से पीएचडी की है तो ये क्राइटेरिया फॉलो होने चाहिए, तो तुम्हें नेट की कहीं भी ज़रूरत नहीं है, बिना नेट के भी तुम एलिजिबल हो, ठीक है। और यदि फॉरेन से पीएचडी की है तो वो जो यूनिवर्सिटी, जिस यूनिवर्सिटी से की है टॉप 500 में वो यूनिवर्सिटी आनी चाहिए, फॉरेन यूनिवर्सिटी से यदि तुमने की है पीएचडी। ओके, इसके बाद में अपने बात करें, हाँ ये रिलैक्सेशन है सभी सब्जेक्ट में। Relaxation for five percent granted from fifty five percent to fifty percent marks to PhD degree holder who have pass their master degree in relevant subject. जो सितंबर 1991 से पहले पी एच एम एस सी कर चुके हैं तो उनको पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा। और भी देखो रिलैक्सेशन है, पाँच परसेंट रिलैक्सेशन है allowed at the bachelor as well as master level of the candidate belonging to schedule caste, schedule tribe, backward class, मतलब O B C, S C, S T, इनको भी पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा। तो फिफ्टी परसेंट तुम्हें मिनिमम एलिजिबिलिटी तुम्हारी होनी चाहिए, तो ये एलिजिबिलिटी है, ठीक है।
ये क्राइटेरिया है कैसे अपने गुड एकेडमिक्स रिकॉर्ड काउंट करना है, वो लगभग होता ही है, ठीक है। और इसके बाद में अपने बात करें, the candidate who have passed SET examination after June 2002, the SET qualified candidate shall be eligible for the appointment to the post of lecturer only in the university college belonging to state from where they have passed the set, set examination. The status of SET shall remain unchanged for the SET examination conduct prior to 1st June 2002. The candidate clearing SET were eligible for appointment to post of lecturer anywhere in India. मतलब सेट एग्जाम जिस स्टेट का तुमने क्वालिफाई किया है, हरियाणा का सेट भी हुआ है क्या, मेरे को अंदाज़ा नहीं, देख लेना एक बार हरियाणा का यदि सेट हुआ है, कब हुआ था हरियाणा का सेट, पिछला सेट, यदि हरियाणा का सेट हुआ है तो हरियाणा का सेट हरियाणा वाले एलिजिबल है, किसी और स्टेट का सेट वहाँ नहीं चलेगा, ठीक है। जिस स्टेट में तुम, जिस स्टेट का तुमने सेट निकाला उसी स्टेट में, जैसे राजस्थान सेट हुआ था तो राजस्थान वाले एलिजिबल थे, ये है। हाँ, यदि तुमने किसी कोई स्टूडेंट सेट का एग्ज़ाम देता है उस स्टेट का तो फिर वो एलिजिबल हो जाएगा। फिर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, the eligibility of candidate with regard to educational qualification shall be determined on the closing date. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात इन्होंने लिखी है कि 27 अगस्त जो क्लोजिंग डेट है तब तक तुम्हारी जो एलिजिबिलिटी है वो पूरी हो जानी चाहिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी तुम्हारी मास्टर है या पीएचडी है या नेट है, ये इन्होंने एक बहुत ख़राब बात लिख दी है ना, आ, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं, मेरे पास में मैसेज आए थे, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो स्टूडेंट जिनका नेट ये कंफर्म है कि हमारा ये वाला नेट हो सकता है जो अभी जुलाई में हुआ है ना, CSIR NET का, और जो यूजीसी का नेट अभी होगा, तो वो स्टूडेंट इस वैकेंसी से वंचित रह सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने ये क्लियरली लिख दिया, देखो, all applicant must fulfil the essential requirement for the post and other condition in the advertisement on closing date. They are advised to satisfy themselves before applying that they possess at least the essential qualification laid down for the various posts. No inquiry asking for advice as to eligibility will be entertained. कोई भी ऐसी इंक्वायरी एंटरटेनमेंट में नहीं ली जाएगी कि उनको एडवाइस करें कि अपने ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये ध्यान से देख लेना एक बार, ठीक है। तो नेट का सर्टिफिकेट और जो तुम्हारी एमएससी डिग्री है सत्ताईस से पहले पहले सब कुछ तुम्हारे पास में होना चाहिए, नेट का रिजल्ट भी आ जाना चाहिए। बहुत ख़राब चीज़ है वैसे, क्योंकि नेट देखो, नेट क्वालिफाई जो आरपीएससी की वैकेंसी थी ना, उसमें ये था कि आप नेट क्वालिफाई इंटरव्यू से पहले पहले कर लो।
इंटरव्यू से पहले पहले काम कर लो, इंटरव्यू होने से पहले पहले, बट इन्होंने बहुत ख़राब चीज़ की है, मेरे हिसाब से गलत है, ठीक है। और चेक करना भी चाहिए, कोशिश तो करनी चाहिए, ठीक है, पूरी कोशिश करनी चाहिए। देखो हरियाणा वाले आपस में सारे कंबाइन होके जुड़ के यूट्यूब के थ्रू, ट्विटर के थ्रू, थोड़ी कोशिश तो बनती है कि कंसिडर, हाँ इंटरव्यू तक अपना नेट निकाल लो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, इंटरव्यू तक नेट हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, इंटरव्यू तक कंसिडर कर लो उस चीज़ को, या थोड़ा इस जुलाई में जो जिनका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि इनका एग्ज़ाम चार पाँच महीने में होगा, फिर उसके बाद में एक और नेट आ जाएगा, ठीक है, तो इंटरव्यू तक फाइनल मेरे हिसाब से चीज़ें होनी चाहिए। जिस हिसाब से इन्होंने ये किया है ये ख़राब चीज़ है, बहुत सही चीज़ नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि देखो ये वैकेंसी ऐसे तो है नहीं कि हर साल में हर दो साल में वैकेंसी आ रही है, पिछले पाँच छः साल से वैकेंसी आई नहीं है, पाँच छः साल में वैकेंसी आ रही है, तो मेरे हिसाब से इस चीज़ को कंसिडर करना चाहिए और आवाज़ भी उठानी चाहिए जो हरियाणा के स्टूडेंट है या जो अप्लाई करना चाहते हैं इसके लिए, ठीक है, तो आवाज़ उठानी चाहिए डेफिनेटली। हाँ नेक्स्ट देखो, इसके अलावा तुम्हारी क्या राय है, तुम्हें क्या लगता है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अपने करेंगे पूरी कोशिश करेंगे जो भी पॉसिबल हो सकता है वो अपने पूरी कोशिश करेंगे करने की, ठीक है। तो क्या क्या अपनी पॉसिबिलिटी हो सकती है यहाँ पे। सत्ताईस अगस्त इन्होंने देखो मेरे हिसाब से ये एक बार तुम भी अच्छे से रीड कर लेना, जितना मेरे को समझ आ रहा है ना उस हिसाब से तुम्हें बता रहा हूँ, जितना मैं इस नोटिफिकेशन को पढ़ पा रहा हूँ। बाकी तुम अपने पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर रखना, है ना, कहीं मैं कुछ गलत तो इंटरप्रेट नहीं कर रहा चीज़ों को, तो अपने पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना मेरे को, ठीक है। और ऐसी चीज़ें मेरे पास में ऑलरेडी स्टूडेंट के थ्रू भी आ चुकी है, तो इसी वजह से मैं बता रहा हूँ ये, ठीक है। क्लोजिंग डेट सताईस आठ जो है उससे पहले पहले हो जाना चाहिए तुम्हारी एलिजिबिलिटी कंप्लीट। हाँ अब देखो पेपर की बात करें तो इसमें तीन पैटर्न में होगा। पहले होगा तुम्हारा स्क्रीनिंग टेस्ट, सबसे पहले स्क्रीनिंग टेस्ट। स्क्रीनिंग टेस्ट तुम्हारा सौ नंबर का होगा, दो घंटे का होगा, सौ एम सी क्यू होंगे। और इसका सिलेबस देखते हैं भाई क्या सिलेबस है। और इसमें zero point two five negative marking होगी और one fourth mark will be deducted, ठीक है। और इसका जो एग्जामिनेशन का जो मीडियम होगा ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में होगा इन सब्जेक्ट के लिए, जैसे फिजिक्स, बॉटनी, कंप्यूटर साइंस, इनके लिए ओनली इंग्लिश में होगा। और बाइलैंग्वेज में होगा इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज, मतलब ये जो सब्जेक्ट है वो बाइलैंग्वेज में होंगे। The language subject such as English, Hindi, Sanskrit and Punjabi will be in their respective language only. जो बाकी लैंग्वेज सब्जेक्ट है उनका उनके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में ही होगा। बाकी इनमें अपना बॉटनी, कंप्यूटर साइंस, इनमें अपना जो भी होगा स्क्रीनिंग जो टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट का सिलेबस देखते हैं अपने क्या है, अभी शायद अपलोड नहीं हुआ मेरे हिसाब से, देखेंगे उसको वेबसाइट पे क्या है। बॉटनी, कंप्यूटर साइंस इनका इंग्लिश में ही होगा, इनका दोनों में होगा, और देख लेना तुम्हारा कौन सा सब्जेक्ट। तो फिजिक्स का ओनली इंग्लिश में ही होगा, ठीक है।
और कैंडिडेट फोर टाइम स्क्रीनिंग जो हमारे पास four time the number of advised post including bracketed candidate if any will be called for the next stage of selection process. चार गुना कैंडिडेट बुलाएंगे, ठीक है, स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद में और नेक्स्ट स्टेज के लिए। और यदि चार गुना से पहले ही कम रह जाते हैं स्टूडेंट तो उनको डायरेक्टली सब्जेक्ट टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा, है ना। और सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट की बात करें तो ये सेकंड पेपर होगा, तीन घंटे का होगा, ये पूरा सब्जेक्ट बेस ही होगा, 150 मार्क्स का होगा। और फिजिक्स का ओनली इंग्लिश में आएगा, हिंदी में एक्सपेक्ट मत करना कि हिंदी में आएगा, ओनली इंग्लिश में आएगा अपना ये फिजिक्स। डेढ़ सौ नंबर, टोटल मार्क्स डेढ़ सौ, तीन घंटे का पेपर होगा, ठीक है। और फिर उसकी और इसकी जो वेटेज होगी वो 87.5% होगी। स्क्रीनिंग की कोई वेटेज नहीं होगी, वो सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट है। 87.5% इसकी वेटेज होगी और 12.5% तुम्हारे इंटरव्यू की वेटेज होगी। इसके बाद में तुम्हारा क्या होगा, इंटरव्यू होगा। और इंटरव्यू में जो बुलाए जाएंगे, शायद दो गुना लिखे इन्होंने, मैंने पढ़ा था यहाँ पे अभी। हम्म the number of candidate will be called for interview will be the two time, दो गुना बुलाए जाएंगे। जितनी भी सीट है, मान लो 96 सीट है तो इसके दो गुना इंटरव्यू में आएंगे। अब इसमें प्रोबेबिलिटी, यदि इंटरव्यू में पहुंच गए तो तुम्हारे चांसेस काफ़ी हाई बन जाते हैं, क्योंकि 50% तुम्हारे चांस बन गए कि सिलेक्शन हो जाएगा। इंटरव्यू में ज़्यादा आते हैं, इंटरव्यू में पाँच गुना छः गुना बुलाए जाते हैं तो पॉसिबिलिटी कम हो जाती है, बट यहाँ पे दो गुना बुलाए हैं तो चांसेस काफ़ी हाई बन जाते हैं सिलेक्शन के, यदि इंटरव्यू तक तुम पहुँच गए, है ना। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और subject wise syllabus is being uploaded separately on HPSC website, ये अपलोड हो जाएगा, ठीक है। सैलरी तो अच्छी खासी है ही, लेवल टेन की जॉब है, ये सभी को पता ही है, ठीक है। एलिजिबिलिटी कंडीशन ठीक है, ये तो हो जाएगा। एज की बात करें 21 साल 42 साल है ना, 21 और 42, और रिलैक्सेशन मिल जाएगा पाँच साल का बैकवर्ड क्लास को, शेड्यूल कास्ट को, ठीक है। और फीस की बात करें, देखो और क्या है इसमें, फीस हज़ार रुपये, ढाई सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, जनरल वाले हज़ार, बाकी देख लेना इसमें जिस भी कैटेगरी में तुम लाई करते हो, कौन सी कैटेगरी में हो तुम, उसके अकॉर्डिंग देख लेना, ये तुम्हारी कंप्लीट फीस है, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक, ओके। क्या क्या चाहिए डॉक्यूमेंट, फोटो, साइन है ना, सिग्नेचर, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की marksheet, graduation, post graduation, MPhil, PhD जो भी है, नेट जेआरएफ जो भी सर्टिफिकेट है वो चाहिए, एससी का सर्टिफिकेट या ओबीसी का सर्टिफिकेट जो भी है वो सारे सर्टिफिकेट चाहिए तुम्हें। किस डेट से पहले के चाहिए वो भी देख लेना, है ना, किस डेट से पहले के चाहिए। ओबीसी ए बी के certificate issued in the year twenty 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 four और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में इशूड होने चाहिए, जो जिनका पुराना है इंस्ट्रक्शन, ये देख लो।
ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हमारे पास में होना चाहिए, तो ये पूरा देख लेना तुम्हें। और ई डब्ल्यू एस का, E W S soft copy of E W S valid for year, जो इस, इस, इस ईयर तक वैलिड हो वो चाहिए ई डब्ल्यू एस का, है ना, एज पर गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन, जो गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन आई थी इस डेट को उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और बाकी जो सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, परिवार पहचान पत्र, हरियाणा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें तुम्हें चाहिए। बस ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। बाकी एक ही चीज़ मेरे को यहाँ पे ख़राब लगी, सीटों का तो चलो कोई नहीं, सीटें तो आई कम से कम 96 सीट इनफ होती है। एक ही चीज़ मेरे को ख़राब लगी जो क्वालिफिकेशन वाली बात है। बाकी तुम कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर रखना, क्या सोचते हो इसके बारे में, और आगे अपनी जो भी पॉसिबल कोशिश होगी करने को। स्पेशल इन्होंने मेंशन ही कर दिया कि इसके बारे में हम कुछ सुनेंगे नहीं, ठीक है। बाकी देखते हैं, कोशिश तो ज़रूर करनी चाहिए क्योंकि इतने टाइम के बाद में वैकेंसी आती है तो, है ना, तो फ़ायदा होना चाहिए। जो रिसेंट ईयर में तैयारी कर रहे हैं उनको तो फ़ायदा होना चाहिए कम से कम। तो देखते हैं आगे क्या होता है ना। तो मिलते हैं next session, bye bye, take care. और इसके अलावा अपने इसका कंप्लीट बैच भी स्टार्ट करेंगे, HPSC physics का, assistant professor का पूरा बैच स्टार्ट करेंगे। एक बार ऑफिशियली इनका सिलेबस वगैरह भी अनाउंस हो जाए सब कुछ, ठीक है। तो इसका कंप्लीट बैच स्टार्ट करेंगे। बाकी तुम क्या सोचते हो कि इसका एग्जाम कब हो सकता है? देखो ऐसे तो मैं भी नहीं बता सकता कि मैं डायरेक्ट कह दूँ चार पाँच महीने में एग्जाम हो जाएगा, पता मेरे को भी नहीं है अभी एग्जाम एग्जैक्टली कब होगा। तुम्हें क्या लगता है कि एग्जाम कब हो सकता है? अपनी राय ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, टेक केयर। एक सेकेंड, हाँ ओके।